ओम गडगडपते नम आज हम भगवान गड़ेश जी की कथा सुनाने जा रहे हैं गड़ेश जी जिने बिग्न हर्ता और बुद्धी सम्रत्धी और सवबाग के देवता के रूट में पूजा जाता हैं पहले गड़ेश जी का चहरा भी मनुस्थ के चहरे की तरह था लेकिन एक बार भगवान सिव जम माता पारवती से मिलने पहुचे तो गड़ेश जी ने उन्हें नहीं जाने दिया तब संकर जी ने गड़ेश जी का सिर तिर्सूल से अलग कर दिया था इसके बाद गड़ेश जी के सिर में हाती का सिर जोड़ा गया हाती के सिर की सुंदर्ता बढ़ाने वाले उनके दो दांत भी थे लेकिन परसुराम के साथ युद में गड़ेश जी का एक दांत भी तूट गया और वो एक दंत कहलाए उनका सरीर भी बड़ा था इसलिए उनसे कोई भी सुसील कन्या बिवाई के लिए राजी नहीं होती थी गड़ेश जी इस बाद से नाराज थे उन्होंने कहा अगर मेरा बिवाई नहीं हो रहा तो मैं किसी और का भी बिवाई नहीं होने दूगा उन्होंने अपने चूहे को आदेश दिया कि जिस रास्ते से किसी भी देवता की बारात गुजरे उस रास्ते को और बिवाई मंडप की भूमी को अंदर से खोपला कर बिग्न डालो चूहे ने गड़ेजी के कहने पर बैसा ही किया सारे देवता परिसान हो गए शिपची को कोई रास्ता नहीं सूज रहा था देवी पारवती ने सलाय दी ब्रह्मा जी से इस समस्या का हल निकाला जाए तब ब्रह्मा जी योग में लीन हुए और योग से ही दो कन्याएं रिध्धी और सिद्धी आउतरित हुई दोनों ब्रह्मा जी की मानस पुत्री थे उन दोनों को लेकर ब्रह्मा जी गड़िच जी के पास पहुँचे और कहा वह उन्हें सिक्षा दे गड़िच जी त्यार हो गए जब भी चूहा गड़िच जी के पास किसी के बिवाय की सूचना लाता तो रिध्धी और सिद्धी ध्यान बांटने के लिए कोई ना कोई प्रसंग छेर देती इस तरह बिवाय निर्विग्ण होने लगे एक दिन चूहा आया और उसने देवताओ के निर्विग्ण बिवाय के बारे में बताया तब गड़िच जी को सारा मामला समझ में आया गड़िच जी के क्रोधित होने से पहले ब्रह्मा जी उनके पास रिध्धी और सिद्धी को लेकर प्रकट हुए उन्होंने कहा आपने श्वयम इन्हें सिक्षा दी है मुझे इनके लिए कोई योग वर नहीं मिल रहा है आप इनसे विवाय कर लें इस तरह रिध्धी बुद्धी विवेक की देवी और सिद्धी सफलता की देवी से गड़िच जी का विवाय हो गया और फिर बाद में गड़िच जी के सुब और लब दोपुत्र भी हुए जय सिरी गड़िच झाल